फिलहाल मेलघाट में ग्राम पंचायत चुनाव का असर इच्छुक उम्मीदवार के सिर चढ़कर बोल रहा है। इस बीच चुनाव के नियमों का पालन सभी प्रत्याशी को करना पड़ रहा है, जिसमें कोरोना टेस्ट की प्रक्रिया से चुनाव लड़ने वाले उम्मीदवार को होकर गुजरना पड़ रहा है। खबरों के मुताबिक ग्राम पंचायत चुनाव में कोरोना टेस्ट की प्रथम प्रक्रिया में तीन सौ प्रत्याशी के सैंपल लिए गए, जिसमें करीब पैंतीस लोगों के पॉजिटिव होने की जानकारी सामने आई थी। अब दूसरी प्रक्रिया में तीन सौ चुनाव लड़ने वाले इच्छुक उम्मीदवारों ने अपने सैंपल दिए हैं, जिनका रिपोर्ट अभी आना बाकी है। मेलघाट में कोरोना के विस्फोट के बावजूद नागरिकों की ओर से इस बीमारी को हल्के में लिया जा रहा है। चुनाव में शामिल निरीक्षण अधिकारी कर्मचारी भी कोरोना पॉजिटिव होने पर भी इस ओर विशेष प्रबंध देखने को नहीं मिल रहे हैं। प्रशासन ने लगभग विभाग में भी सामाजिक दूरियों का पालन होता नजर नहीं आता। बैंकों में बेतहाशा भीड़ भाड़ का नजारा सीधे कोरोना को चैलेंज देता जा रहा है। बस स्टैंड, मार्केट परिसर में बिना मास्क लगाकर घूमने वालों की संख्या में रोजाना बढ़ोतरी दर्ज हो रही है। तो वही प्रशासन स्तर पर जहां कोरोना संकट को लेकर जाहिर किए गए नियमों का लगभग सभी जगह उल्लंघन होता नजर आ रहा है। सूत्रों के मुताबिक चुनाव लड़ने वाले इच्छुक प्रत्याशी जो कि कोरोना टेस्ट की प्रक्रिया से गुजरकर पॉजिटिव हुए हैं, वह धारणी शहर में बेबाक घूमते फिरते देखे गए। बात यहाँ भी खत्म नहीं होती। ऐसे पॉजिटिव लोग चुनाव में लगने वाले जरूरत के दस्तावेजों के लिए सरकारी दफ्तर के चक्कर काट रहे हैं। यह कोरोना पॉजिटिव लोग अपने साथ कितने लोगों को इस बीमारी की चपेट में ले रहे हैं, इसका कोई अंदाजा किसी को भी नहीं है। दूसरी ओर प्रशासन की ओर से भी सभी पॉजिटिव लोगों को क्वारंटाइन किया गया, लेकिन पॉजिटिव लोगों को यहां अपने कामों के सिलसिले में भटकता देखा गया। प्रशासन सूत्रों के मुताबिक चुनाव प्रत्याशी के दूसरी कोरोना टेस्ट प्रक्रिया की रिपोर्ट आना अभी बाकी है, जिसमें बड़े धमाके होने की आशंका जताई जा रही है। सुलेमान मेमन, तस्मीन शेख के साथ जुगल किशोर जायसवाल, Vidarbha News, Dharni.